मायावती आए या भैया आए, जो भी आए, समाज के लिए अच्छा काम करेंगे, हम लोग उनको देंगे। अभी डिसाइड नहीं कर सकते ना कि किसको दिया जाए।
हमारे हित के लिए काम करेगा, हम उनके साथ रहेंगे, जो भी हो, चाहे चंद्रशेखर आज़ाद हो और चाहे मायावती बहन हो।
और जो भी बात हुई है, और ये हम चाहते हैं कि जब हमारे एक छोटे छोटे बॉलीवुड की हीरोइनें सुरक्षित हैं तो हमारे भाई क्यों नहीं सुरक्षित रहेंगे।
21 जुलाई को दिल्ली के जंतर मंतर में चंद्रशेखर आज़ाद ने जमकर भीड़ बुलाई। मंच पे सपा, रालोद, कांग्रेस जैसी पार्टियों के दिग्गज नेता भी इकट्ठा हो गए। लेकिन सवाल तब भी ये है कि क्या दलित समुदाय मायावती को छोड़कर चंद्रशेखर आज़ाद को वोट देगा? यही सवाल हमने रैली में पहुंची महिलाओं से भी पूछ लिया।
Azad Samaj Party के अध्यक्ष और भीम आर्मी के चीफ चंद्रशेखर आज़ाद पर गोली चली और उसके बाद उन्होंने एक ऐलान किया कि दिल्ली में चलते हैं और 21 जुलाई को दिल्ली में उन्होंने भारी भीड़ इकट्ठा की और इस भीड़ में बहुत सारी महिलाएं भी आई हैं। चूँकि ये जिस तरीके की घटनाएं भारत में सामने आ रही हैं महिलाओं को लेकर, कई सवाल सरकार के ऊपर भी खड़े हो रहे हैं, लेकिन हम ये जानने की कोशिश करेंगे, कुछ महिलाएं हमारे साथ भी मौजूद हैं, हम इनको लेकर आए हैं कि आखिर क्या सोचती हैं ये लोग चंद्रशेखर आज़ाद के बारे में और कैसे ये लोग आने वाले चुनाव को देखते हैं, ये भी समझने की कोशिश करेंगे। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम सरोज भारती है, भीम आर्मी महिला संगठन महिला मोर्चा अध्यक्ष।
अच्छा, क्या कहेंगे आप, कैसे आई हैं आप?
भाई के समर्थन देने के लिए आए हैं और बड़े भाई पे आप लोग भी जानते हैं कि उनके पे गोली चली थी, तो मैं उन्हें बता देना चाहती हूँ कि वो चाहते हैं कि सामाजिक परिवर्तन होने ना दें, वो चाहते हैं कि सामाजिक परिवर्तन होने ना दें, वो हमारे रास्ते की दीवार बने, ऐसे हम होने ना दें और हमारे भाई की रास्ता रोकें, इतनी उनकी रफ्तार हो हम होने ना दें।
अच्छा, क्या लग रहा है कि सरकार सुरक्षा अगर नहीं देती तो क्या करिएगा?
हम लोग धरना प्रदर्शन करेंगे।
कहाँ से आई हैं आप?
यूपी से आए हैं।
यूपी में कहाँ से?
वाराणसी से।
बहुत दूर से आप दिल्ली चली आई?
बिल्कुल आएंगे, इससे भी दूर बुलाएंगे तो आएंगे।
अच्छा, तो क्या लगता है कि इस बार सांसद बन जाएंगे? क्योंकि पिछली बार चुनाव हार गए थे चंद्रशेखर गोरखपुर जाकर, तो इतनी भीड़ इकट्ठा होती है लेकिन वोट नहीं मिलता है। लोग कहते हैं कि महिलाएं भी जो है भाजपा को वोट दे आती हैं, क्या लगता है आपको?
बिल्कुल जीतेंगे, इतना आप देख ही रहे हैं, इतना लोग जब जुमे हैं, इतना भाई को समर्थन दे रहे हैं तो बिल्कुल जीतेंगे।
क्या नाम है आपका?
जी, मेरा नाम सीमा प्रजापति है और मैं जनपद चंदौली से आई हूँ, पूर्व महिला मोर्चा Azad Samaj Party.
अच्छा तो क्या लगता है आपको कि चंद्रशेखर आज़ाद को सिक्योरिटी मिलेगी?
जी, बिल्कुल मिलेगी, और नहीं मिलेगा तो ये आंदोलन लगातार चलता रहेगा। और जो भी बात हुई है, और ये हम चाहते हैं कि जब हमारे एक छोटे छोटे बॉलीवुड की हीरोइनें सुरक्षित हैं तो हमारे भाई क्यों नहीं सुरक्षित रहेंगे। बिल्कुल रहेंगे। हम चाहते हैं कि भाई के जो मांग है वो मांग पूरी हो
अच्छा, एक महिलाओं की बात हो रही है, एक वीडियो बहुत वायरल हो रहा है मणिपुर का, शायद आप लोगों ने देखा, वो देखने लायक वीडियो नहीं है। क्या लगता है उसको देखकर, कैसा, क्या आप लोग सुरक्षित महसूस करती हैं?
नहीं, बिल्कुल नहीं करते हैं। और आए दिन महिलाओं पे अत्याचार अन्याय बढ़ते जा रहा है। अगर इसका कोई लड़ाई लड़ रहा है बहनों के सम्मान के लिए तो भाई चंद्रशेखर, एडवोकेट चंद्रशेखर आज़ाद जी लड़ रहे हैं।
आपका क्या नाम है?
जी, मेरा नाम रेणु डीके है। मैं यूपी अम्बेडकर नगर जिला से हूँ। मैं महिला मोर्चा जिला अध्यक्ष भी हूँ।
क्या कहेंगे आप इस पूरे आंदोलन को लेकर, सुरक्षा मिल पाएगी चंद्रशेखर को?
मिलनी भी चाहिए सर, अगर नहीं मिलती है तो हम लोग यहाँ आंदोलन करेंगे, धरने पर बैठेंगे। और ऐसा नहीं करते हैं सरकार तो उसका कुछ अलग रास्ता ही देखना पड़ेगा फिर।
तो ये आपको लग रहा है, जो बात हमने भी उनसे पूछी, जो मणिपुर का वीडियो आपने देखा, वो देखकर आपने क्या, आपको क्या, कैसा गुस्सा महसूस हुआ आपको?
गुस्सा तो बहुत आया सर, हम महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं, लेकिन हम लोग इतना दूर से इतना दूर तक आ गए हैं। ये समझते हैं कि हमारे जो ये संगठन और हमारे पार्टी के जो लोग हैं, ये जैसे लोग कहते हैं कि गंगा कितना पवित्र है, मानने वाले मानते हैं ना, लेकिन हम गंगा को भी नहीं मानते हैं, गंगा पवित्र ही नहीं है। वो ना तो मेरी माँ है, हैं? मतलब उनको हम देवी के रूप में नहीं देखते हैं गंगा को।
ऐसा क्यों?
ऐसा हम नहीं मानते हैं, हम किसी माँ को नहीं मानते हैं अपनी माँ के अलावा।
वो माँ होती तो ये सारी महिलाएं के साथ होता तो वो बचाती ना, बिल्कुल बचाती।
ये समझ लीजिए, हम भाई इस संगठन में पार्टी के भाइयों को हम गंगा की तरह, अगर वो गंगा पवित्र है उन्हीं की तरह हम अपने संगठन के भाइयों को पवित्र मानते हैं। इसलिए अपना हौसला हम बुलंद करके हम इतना दूर चले आते हैं उनके साथ।
इस देश में 33 करोड़ देवी देवता हैं और ये सोए कहाँ हैं? जब बहन बेटियों पे अत्याचार अन्याय हो रहा है तो हम ये देवी देवता से पुकार करते हैं कि अगर आप में ताकत है तो आप एक बात को मंथन कीजिए कि बॉर्डर पे आए दिन हमारे किसान के बच्चे मारे जा रहे हैं। ये देवी देवता क्या अपना हथियार आलू छीलने के लिए रखे हैं?
आपका क्या नाम है?
सर सानिया, गाजीपुर जिले से महिला मोर्चा अध्यक्ष हूँ भीम आर्मी की तरफ से, और चंद्रशेखर भाई के आजाद के आरक्षण के बाद से आए हैं।
कुछ कहेंगे आप?
इसका नार्को जांच हो और सीबीआई जांच हो और उनका Z+ सुरक्षा दी जाए।
और महिलाएं हैं, उनसे भी बातचीत करेंगे। थोड़ा सा पीछे हो जाएगा। क्या नाम है आपका?
हमारा नाम बिंदु भारती है, हम गाजीपुर ज़िले से आए हैं भाई के समर्थन में।
आपके यहाँ तो राजभर जी की चलती है।
नहीं, हम राजभर जी को नहीं चलेगी, हम अपने भाई को मानते हैं बस, चंद्रशेखर आज़ाद जी को। और उन पे जो गोली चली थी, वो जो बदमाशों ने गोली चलाया है, हम चाहेंगे कि उनको नार्को टेस्ट किया जाए, सीबीआई जांच किया जाए और हमारे भाई को Z+ सुरक्षा की सुविधा दी जाए।
अगर ये सरकार नहीं देती है तो क्या कहेंगे?
नहीं देगी तो हम लोग आंदोलन पर खड़े रहेंगे।
अच्छा, योगी सरकार कहती है कि महिलाएं बहुत सुरक्षित हैं, आपको क्या लगता है?
कुछ नहीं सुरक्षित है योगी सरकार में। दलित पिछड़े और सभी गरीब महिलाएं जो भी हैं रास्ते पे चलती हैं उनको ब्लड जाता है। सरकार हमको कोई सुरक्षा नहीं देती है। महिलाएं कभी भी सुरक्षित नहीं है इस राज्य में। ऐसा सरकार हमको ऐसी सरकार हमको नहीं चाहिए।
आपका क्या नाम है?
मेरा नाम सुशीला देवी है, मैं जिला वाराणसी से आई हुई हूँ। मैं भैया के समर्थन में आई हूँ कि भैया जो दलितों को लेकर, अत्याचारों को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, उनको जो है उनके समर्थन में, उनको आगे बढ़ाने में, उसको हौसला देने के लिए हम लोग जो भी होगा वो हम लोग करेंगे। उनको सुरक्षा देने के लिए अगर धरना प्रदर्शन जो भी कुछ होगा, भैया जहाँ पुकारेंगे, हम लोग तो अभी बनारस से यहाँ आए हैं, अगर वो कहीं भी पुकारेंगे हम लोग वहाँ दौड़े जाएंगे, क्योंकि भैया हम लोग का जो है दलितों समाज के लिए हम लोग को जो है वो आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं।
तो दलितों की बात कर रहे हैं तो आपको क्या लगता है कि मायावती, वो भी तो महिला हैं, मायावती,
उनका हम सम्मान करते हैं, उनको हम सम्मान करते हैं, उनका हम आदर करते हैं, क्योंकि वो जो है वो जो भी अपना काम की हैं, दलितों के लिए अच्छा की हैं।
अगर मायावती आती हैं चुनाव में इस बार तो वोट दीजिएगा?
देखिए, मायावती आए या भैया आए, जो भी आए, समाज के लिए अच्छा काम करेंगे, हम लोग उनको देंगे। अभी डिसाइड नहीं कर सकते ना कि किसको दिया जाए।
आप क्या,
करेगा उनके लिए समर्थन में हम खड़े रहेंगे।
दोनों तो अलग अलग तरफ है ना, मायावती अलग है, ये अखिलेश।
हमारे हित के लिए काम करेगा, हम उनके साथ रहेंगे, जो भी हो, चाहे चंद्रशेखर आज़ाद हो और चाहे मायावती बहन हो।
फिलहाल चंद्रशेखर आज़ाद को समर्थन भले ही मिल रहा हो, लेकिन वोट के मामले में लोग दुविधा में नजर आ रहे हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, UP Tak.